यहाँ मैं आपको एक प्रॉब्लम के माध्यम से Newton second law को किस तरीके से अप्लाई करते हैं। Newton second law हमारा क्या है, F vector is equal to mass into acceleration. Forces को किस लाइन के अलोंग रिजॉल्व करना चाहिए ये मैं आपको बताऊंगा। और साथ ही F equals M A किसी लाइन के अलोंग जब हम लिखते हैं तो प्रॉब्लम की kinematics को, बॉडी के मोशन को देखते हुए इस इक्वेशन को किस तरीके से लिखना चाहिए ये मैं आपको बताऊंगा। इसके लिए हमने एक मास m लिया है, इस तरीके से इसको सीलिंग से स्ट्रिंग के थ्रू अटैच किया हुआ है। एक वर्टिकल वॉल है उससे भी हमने स्ट्रिंग के थ्रू अटैच किया हुआ है। यहाँ पे क्या करना है, इसके दो पार्ट हैं। पहला पार्ट क्या है, इसमें टेंशन कितना है, इसमें टेंशन कितना है इस स्ट्रिंग में बताना है, जबकि ये मास इस स्ट्रिंग से कनेक्टेड है। दूसरा पार्ट क्या है, जो वर्टिकल वॉल से कनेक्टेड स्ट्रिंग है इसको हम जस्ट कट कर देते हैं और just after disconnection, just after cutting the string हमको इस वाली स्ट्रिंग में टेंशन निकालना है। तो इसको हम सॉल्व करते हैं। सबसे पहले पहला पार्ट, सबसे पहला स्टेप क्या होता है न्यूटन्स लॉ की प्रॉब्लम को सॉल्व करने में कि हम फ्री बॉडी डायग्राम बनाते हैं। तो हम क्या-क्या इसमें forces एक्ट कर रहे हैं, देखिए mg नीचे एक्ट कर रहा है, ये टेंशन हमने स्ट्रिंग में मान लिया T1 है, इस वाली स्ट्रिंग में हमने मान लिया टेंशन T2 है। अब देखिए ये मास जो है वो रेस्ट पे है और रेस्ट पे रहता है, यानी कि यहाँ पे इसकी वेलोसिटी भी ज़ीरो है और साथ-साथ acceleration भी ज़ीरो हो जाएगा। acceleration वेक्टर क्या है यहाँ पे, ज़ीरो वेक्टर। तो अगर हम देखें नेट फोर्स इस बॉडी पे कितना एक्ट कर रहा है, ज़ीरो एक्ट कर रहा है। अब ये हमारा वेक्टर इक्वेशन है। ये वेक्टर इक्वेशन है मीन्स हम इसको अप्लाई करें किसी भी लाइन के अलोंग हम इसको अप्लाई कर सकते हैं। हमारा पर्पस क्या है उस पर डिपेंड करता है कि किस लाइन के अलोंग हम अप्लाई करते हैं। देखिए हम यहाँ पे क्या करते हैं, हम इसको forces को अगर हम ये हॉरिजॉन्टल लाइन हमने खींच दी, ये वर्टिकल लाइन खींच दी, ये एंगल सपोज दिया हुआ है थीटा है, ये एंगल भी कितना हो जाएगा, थीटा हो जाएगा। अब ये दो लाइन खींचने से क्या हुआ कि mg और T2 इसी के अलोंग एक्ट कर रहे हैं, इनको रिजॉल्व करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। T1 को अगर हम रिजॉल्व करें, T1 का ये कंपोनेंट क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा T1 cos theta, ये वाला कंपोनेंट क्या हो जाएगा, T1 sin theta. अब नेट फोर्स ज़ीरो है, मतलब किसी भी डायरेक्शन में किसी भी लाइन के अलोंग नेट फोर्स ज़ीरो होगा। मीन्स अगर हम देखें हॉरिजॉन्टल लाइन के अलोंग देखें तो क्या होगा, T1 sin theta equals T2। Vertical देखें तो क्या होगा, T1 cos theta equals mg।
नेट फोर्स ज़ीरो है, मीन्स हम देखें ये इसके बराबर है, इसको कैंसिल कर रहा है। तो यहाँ से देखिए T1 यहाँ से T2 के टर्म्स में आ जाएगा, T1 यहाँ से mg के टर्म्स में आ जाएगा। यहाँ से हम निकाल सकते हैं T1 की वैल्यू कितनी हो गई, T1 हो गई mg by cos theta. T2 अगर निकालना है, T2 हम यहाँ से निकाल सकते हैं। T2 क्या है, T1 sine theta, T1 की वैल्यू है mg by cos theta, mg by cos theta into sine theta, ये हो जाएगा आपका mg tan theta. हम ये भी कर सकते थे कि स्ट्रिंग के अलोंग और स्ट्रिंग के परपेंडिकुलर रिजॉल्व करते, उस केस में क्या होता, दो इक्वेशंस बनती, साथ साथ इन दोनों फोर्सेस को हमको रिजॉल्व करना पड़ता, T1 को उस समय रिजॉल्व नहीं करना पड़ता और दोनों इक्वेशंस को सॉल्व करना पड़ता। तो यहाँ पे ये आसानी क्या हो गई, ये जो है आपका इस इक्वेशन से T1 की वैल्यू आ गई। अब देखिए अब हम क्या करते हैं, अब हम नेक्स्ट देखते हैं प्रॉब्लम क्या है। नेक्स्ट प्रॉब्लम क्या है, नेक्स्ट प्रॉब्लम में क्या किया गया है, इसको यहाँ से कट कर दिया गया है, डिस्कनेक्ट कर दिया गया है। सपोज t इक्वल ज़ीरो पे इसको कट कर दिया गया है। अब उस मोमेंट पे just after disconnection means t is equal to zero plus, उस मोमेंट पे अगर हम देखें इसकी वेलोसिटी क्या होगी, जैसे ही कट किया है इसकी वेलोसिटी ज़ीरो है, लेकिन आप जानते हैं कि ये एक ही स्ट्रिंग बचा, यहाँ से कट कर दिया गया, क्या होगा, ये मास मूव करेगा, मूव करेगा, एक सर्कल के अलोंग मूव करेगा। इसका मतलब क्या हुआ, इनिशियल वेलोसिटी इसकी ज़ीरो थी, वेलोसिटी बढ़ रही होगी तभी ये इधर मूव कर रहा है, मीन्स एक एक्सेलरेशन एक्ट कर रहा है जिसकी वजह से वेलोसिटी इसकी चेंज हो रही है। अब देखिए फोर्सेस अगर हम देखें, हमें टेंशन निकालना है, मान लिया इस मोमेंट पे हम मान लेते हैं यहाँ पे टी वन डैश है, पहले टी वन माना था, अब टी वन डैश मान लेते हैं, एम जी नीचे की तरफ एक्ट कर रहा है, ये दो फोर्सेस एक्ट कर रहे हैं और बॉडी मूव कर रही है, वेलोसिटी गेन कर रही है, यानी कि acceleration भी एक्ट कर रहा है। अब हमको देखना है कि acceleration किस डायरेक्शन में एक्ट कर रहा है। तो एक चीज़ आप ध्यान रखिए, एक चीज़ यहाँ पे हेल्प कर रही है कि बॉडी सर्कुलर मोशन डिस्क्राइब कर रही है। सर्कुलर मोशन में क्या होता है, अगर हम स्पीड के टर्म्स में सपोज ये v स्पीड है, इसके टर्म्स में acceleration देखें तो acceleration का जो टेंजेंशियल कंपोनेंट होता है, टेंजेंशियल acceleration क्या होता है, rate of change of speed. Centre की तरफ नॉर्मल acceleration या सेंट्रीपिटल acceleration, ये क्या होता है, वी स्क्वायर बाई आर, जहाँ पे आर रेडियस है सर्कल की। तो यहाँ पे वेलोसिटी इसकी हमको पता है u इक्वल ज़ीरो, तो उससे एक आइडिया हमको क्या लग गया, इस मोमेंट पे, इस मोमेंट पे सेंटर की तरफ acceleration कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा वी स्क्वायर बाई आर, यानी कि यू स्क्वायर बाई ये इसकी लेंथ है सपोज एल, तो ये क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। इस डायरेक्शन में acceleration ज़ीरो है।
इसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन यानी कि ये जो टेंजेंट है इस डायरेक्शन में acceleration होगा जो हम निकाल भी सकते हैं। तो यहाँ पे क्या करना चाहिए, यहाँ पे हमको करना चाहिए कि स्ट्रिंग के अलोंग forces को रिजॉल्व करें। फ़ायदा क्या होगा, ये ज़ीरो है तो स्ट्रिंग के अलोंग जब इक्वेशन लिखेंगे हम F इक्वल्स जो एम ए हम लिखते हैं, ये स्ट्रिंग के अलोंग acceleration ज़ीरो है तो स्ट्रिंग के अलोंग नेट फोर्स क्या होगा, ज़ीरो। उसमें हमको टी वन डैश को रिजॉल्व करना नहीं पड़ेगा, एम जी को रिजॉल्व करना पड़ेगा। यहाँ पर देखिए ये जो एंगल है थीटा है, तो ये एंगल भी थीटा हो जाएगा। एम जी को रिजॉल्व करें तो स्ट्रिंग के अलोंग, स्ट्रिंग के अलोंग इसका कंपोनेंट क्या हो जाएगा, स्ट्रिंग के अलोंग इसका कंपोनेंट हो जाएगा M G cos theta, cos theta. String के परपेंडिकुलर यानी कि टेंजेंशियल डायरेक्शन में एम जी का कंपोनेंट हो जाएगा M G sine theta. Means M G को रिजॉल्व कर लिया तो ये ख़त्म हो गया, इसको हटा सकते हैं। अब देखिए इसके अलोंग, स्ट्रिंग के अलोंग इक्वेशन लिखेंगे तो नेट फोर्स टुवर्ड सेंटर कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा T one dash minus M G cos theta equals mass into acceleration, acceleration का कंपोनेंट ज़ीरो। तो यहाँ से देखिए टी वन डैश कितना हो जाएगा, एम जी कॉस थीटा। इससे पहले वाले केस में जब ये बंधा हुआ था हॉरिजॉन्टली, उस समय जो टेंशन आया था M G by cos theta था, जस्ट इसको डिस्कनेक्ट कर देंगे, इसमें टेंशन उस मोमेंट पे कितना हो जाएगा, M G cos theta. Tangential direction में देखें, टेंजेंशियल डायरेक्शन में फोर्स है एम जी साइन थीटा, इसको हम क्या लिख सकते हैं, मास इनटू टेंजेंशियल acceleration. इस तरीके से हमसे पूछा जाए इस प्रॉब्लम में टेंजेंशियल acceleration क्या है, ये क्या हो जाएगा, जी साइन थीटा।